हालो एब्रीवन आई हाव डॉट यू संटेंसेस विच आ यूज इन डेली लाइफ यूज ऑफ इट इट का प्रियोग कहां किया जाता है इससे संबंदिक ट्रांसलेशन भी करते हैं हम देखे इसका जो स्ट्रक्चर है सबसे पहले इट आएगा फिर वर्व आएगा और उसक फॉर्म आएगी था है तो पास फॉर्म आजए ध्याँ रखना है तो इसके एक्जाम्पल देखी पहला है आज संबार है इट इस मंडे टुडे अब यहां पर रहा कि कल रवी बार था इट वस संडे यस्टरड़ी ऐसे होगा इट वस संडे यस्टरड़ी तो ऐसे था के ल सपंबर यहां 2021 ईच विह है यह यहां 2021 बाइन मजट विटे और मेरे जोड़ी मेन संड अब चब यहां बाई पर रहार आन। सुबा है, it is morning, शाम है, it is evening, सुबा है, it is morning, शाम है, it is evening, दो पहर का समय है, it is known, शर्दी है, it is cold, it is cold, गर्मी है, it is hot, it is hot, बरसा बरस रही है, it is raining, it is raining, जोर की बरसा चल, जोर की हवा चल रही है, it is blowing hard, हवा के लिए यहाँ पर it use किया गया, देखे, it is blowing hard, hard मीन्स जोर से, blowing मने बह रही है, अंधिरी रात है, it is dark night, it is dark night, अगर ठी होता तो क्या होता, it was dark night, ऐसे हो जाता, तो ध्यान रखना है, बिजली चमक रही है, it is thundering, it is thundering, बिजली चमक ने को thunder कहता है, बादल गरजने को भी thundering कहता है, लेकिन वहाँ पर आ जाएगा, जैसे बादल गरज रहे हैं, तो वहाँ पर it नहीं आएगा, वहाँ पर आएगा, the clouds are thundering आएगा, इदहां लगना है, तो बिजली चमक रहे के लिए it use किया जाता है, it please, इसको like करिए, share करिए, और अगर आपने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है, तो please, you are requested to subscribe my channel, okay, thank you.